अब इस वीडियो में हम इसको आपको बताने वाले हैं ये जो आपका चेन स्प्रॉकेट है, तो इसको कैसे चेक करते हैं। तो मैंने इसको ओपन किया है, क्यों देखिए अब इसका बियरिंग जो है ख़राब हो चुका है। तो उसको चेक करने के लिए देखिए मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मतलब प्ले है और और ज़्यादा चेक करना चाहते हैं तो इसको मतलब देख सकते हैं इसमें प्ले है। सो इसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक नट आता है। सो मैंने जब प्रॉपर तरीके से क्लीन करके रखा है पहले से ही, जाके वीडियो लंबा ना हो, तो ये आपका सेट निकल जाएगा। सो अगर आपका बाइक में पीछे में पॉपिंग कर रहा है, दो रीज़न हो सकता है, एक आपका स्विंग आर्म जो कि मैं आपके बाद में दिखाने वाला हूँ, और दूसरा जो मेन रीज़न वो होता है हो सकता है आपका जो wheel bearing, जो इस इसमें बेसिकली तीन बियरिंग आते हैं और इस जो प्रॉब्लम करता है वो ये वाला करता है। सो देख लीजिए। सो इसको मैं नट के ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं कॉलर आता है, इसको निकालेंगे। और एज you can see मैंने पहले से ही बहुत मतलब निकाल के रखा है, ठीक है। अब this is the main bearing, ये जो आपका बियरिंग है। तो पहले हम इस ऑयल सील को निकाल लेते हैं और ये आपको मतलब ऑयल सील सॉरी अब dust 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 cover बोल सकते हैं। सो मेन जो बियरिंग है, ये वाला बियरिंग जो इसमें प्ले है, देखिए बहुत ज़्यादा प्ले है। और यहाँ पे और एक चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए हाथ से बाहर आ रहा है। सो मतलब एक चीज़ आप बोल सकते हैं, इसका जो इनर पार्ट है वो भी लूज़ हो चुका है। सो, उसको कैसे रिपेयर करते हैं वो भी तरीके मैं हम बताने वाला हूँ, जो बियरिंग जो आपका प्रॉपर तरीके से फिटिंग हो जाएगा। सो, आगे देखते रहिए। सो, पहले हम बियरिंग ले आते हैं। सो, और यहाँ पे साइज अगर आप देखें, सो यहाँ पे ये बॉर्डर है, बॉर्डर में साइज रहता है, बट इसमें देख सकते हैं, अगर मैं आपको दिखाऊँ शायद कैमरे में उतना अच्छा नहीं आ रहा है। सो यहाँ पे फोकस हो जाए भाई। सो फोकस नहीं कर रहा है। इसमें लिखा है कि सिक्स ज़ीरो ज़ीरो फोर, ठीक है, इसमें लिखा है एक्स एस्केप कंपनी का, बट मुझे एस्केप मिला नहीं, सो मैंने लिया है ये जो फैग कंपनी का, जो बोल सकते हैं ये फैग कंपनी भी ओरिजिनल है, बट आप सबसे बेस्ट क्वालिटी चाहते हैं तो आप एस्केप कंपनी के खरीदिए, जो कि ये वाला, इसका ग्रीसिंग भी आता है, ठीक है। इस कंपनी का सबसे बेस्ट आपका बियरिंग इसी कंपनी का मिलेगा, मतलब इससे बढ़िया कोई बियरिंग अभी तक बना नहीं है, बट मैं इस फैग कंपनी में ओरिजिनल आता है। सो इसको मैं निकाल लेता है। अब इसको क्लीन कैसे करते हैं, मैं अगर नया बियरिंग देख सकते हैं डालता हूँ, बट इसमें लूज होगा हो रहा है ना, तो इसको कैसे करते हैं, सो मैं उसका भी तरीका मैं बताता हूँ। तो आइडिया ये ये है, सो इसको अच्छे से क्लीन करना है, मैंने प्रॉपर तरीके से क्लीन कर दिया है और मेरे पास एक फेविक्विक है, देख सकते हैं। सो इससे ही ये ठीक होने वाला है। अब ये जो इसके इनर पार्ट है, ठीक है, इसमें आपको फेविक्विक थोड़ा थोड़ा करके लगा देना है।
अब इसका फंक्शन क्या होता है, ये जो बियरिंग होता है और इस कॉलर का आपको चेक करना पड़ेगा। बेसिकली देख सकते हैं ये बियरिंग है, इसके अंदर से आता है और इसमें प्ले है, देखिए ध्यान से देखिए इसमें प्ले है, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्ले है, बहुत ज़्यादा प्ले है। सो इसी रिगार्डिंग हमने इस बियरिंग को चेंज कर रहे हैं और उसके साथ हम wheel bearing, ये जो आपका बियरिंग आता है wheel bearing बोलते हैं, इसे भी हम चेंज करें। सो ये हाँ, मतलब इसे सूख जाने दीजिए। और मैं जब आपको बात कर रहा था स्विंग आर्म का, तो स्विंग आर्म मैं बता देता हूँ स्विंग आर्म का कैसे प्ले चेक करते हैं। सो बेसिकली मैंने आ, सारा चीज़ खोल कर रखा है। सो अब इसे कहते हैं स्विंग आर्म, ठीक है। अब ये जिसको पकड़ के साइड प्ले हमारा नहीं होना चाहिए, सो हम हिलाते हैं, मेरा हाथ हिल रहा है बट स्विंग आर्म ठीक है चल जाएगा, कोई इशू नहीं है। अगर आपका स्विंग आर्म ख़राब हो जाए तो आप बेसिकली क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे स्विंग आर्म का बूस्ट आता है, उसको आपको रिप्लेस करना है। तो पूरी तरह से अप्लाई करने के बाद मैं फील कर रहा हूँ कि एक लेयर बन चुका है। सब इसको हमने पूरी तरह क्लीन कर दिया अच्छी तरीके से, प्रॉपर तरीके से। अब इसमें हम बियरिंग फिटिंग करेंगे। इसे तो ए के जी कंपनी का, मतलब कंपनी का बियरिंग, और इसमें क्या हो रहा है देखिए, बियरिंग अगर चलने टाइम प्ले मतलब साउंड करे तो बियरिंग सही नहीं है, ठीक है। This is the new one. अब इसमें देखिए अभी टाइट जा रहा है, अभी पहले जा रहा था, तो उसको क्या करना है, थोड़ा सा हथौड़ा टाइप का कुछ लेना है और ये जो आप इसमें जो इनर पार्ट होता है, इनर पार्ट इसमें थोड़ा थोड़ा सा चोट करेंगे, हल्का बस, बिल्कुल हल्का। इसके लेवल में हो चुका है। बट इसको कैसे अब कैसे हिट करना है, अब हिट करने के लिए आपको एक इस साइड का सॉकेट मिल मतलब आ, लाना पड़ेगा, बट सॉकेट अब नहीं है, उसका भी सॉल्यूशन मैं बता रहा हूँ। ये जो आपका ओल्ड बियरिंग होता है, ठीक है, इसके इसमें रखना है, इसके सीध में, ठीक है, हाथ से पकड़ना है। अब इसको हिट करना है इसकी इनर पार्ट में। अब देखिए ये अंदर की तरफ चला गया है, मैंने इसके कंपनी का यूज़ करा है। सो इसमें देख सकते हैं जिसका कलर जो है आपका इस टाइप का आएगा, एक बहुत ही फाइन कम मतलब प्रॉपर ग्रीसिंग है। तो इसके अंदर पूरी तरह से भर देना है ग्रीसिंग, ग्रीस लगा के। अब इसको ऊपर ये जो डस्ट डस्ट कवर आता है, इसको भी इसमें भी ग्रीसिंग करना है, मतलब ये आपका स्टॉक में रहेगा ग्रीस जो होल है।
होल में कर देना है आपको। अब इसको जो डस्ट कवर आता है इसको जस्ट प्रेस कर देना है। ओके, ये आपका फिटिंग हो गया प्रॉपर तरीके से। और ये आपका रियर व्हील है, इसका भी बियरिंग मतलब ख़राब हो गया था। सो मैं ओल्ड बियरिंग दिखा देता हूँ। So this is the old one. अब इसके वजह हम मतलब फैक कंपनी का नया बियरिंग लाए हैं। सो इसको हमने ग्रीसिंग कर दिया है, इसको जस्ट अंदर पुश करेंगे। सो ये हाथ हाथ से बिल्कुल भी जाना नहीं चाहिए। सो सेम देख सकते हो हाथ से बिल्कुल भी नहीं जा रहा है। सो इसको जब हम जस्ट हम इसमें ठोकेंगे इनर पार्ट में और ये आराम से चला जाएगा। ठीक है, अब देख सकते हैं ये जो इनर पार्ट इसमें चला गया, बट इसको कैसे ठोके, तो सेम तरीका हम अपनाने वाले हैं। जो ओल्ड bearing आते हैं तो इसको हम इसमें फिटिंग करेंगे इस तरीके से। अब इसके अंदर ये जो साइड में है साइड में ठोकेंगे। अब इसके नीचे कुछ कपड़ा वपड़ा रख देते हैं। अब ये जो व्हील है इसमें भी क्या प्रॉब्लम हो रहा है, सेम मैंने जो दिखाया था, इसमें जो बेयरिंग है हमारा ओल्ड ही हम यूज़ करेंगे वो सही है, बट ये लूज जा रहा है। तो उसके लिए सेम प्रोसीजर है, मैंने आपको बताया था बताया ये जो इनर पार्ट होता है देख सकते हैं, ये जो इनर पार्ट होता है इसमें आपको फेविक्विक यूज़ करना है। और ये जो आपका wheel bearing है मैंने सुखा लिया है और इसके बीच में एक देख सकते हैं इस तरह का स्पेशल रहता है, इसको बिल्कुल आपको डालना ही डालना है। और इसके अंदर मैंने ग्रीसिंग कर दिया है, तो जस्ट इसको आपको इस तरह से डालिए। ठीक है, अब ये जो आपका bearing है इसको जस्ट ऐसे ही इंस्टॉल करना है, कुछ भी आपको। तो अब इसमें ये जो कॉलर है इसमें ग्रीसिंग कर सकते हैं, ये जो अंदर का साइड है। अब ये जो bearing है टाइट जाएगा क्योंकि हमने फेविक्विक का इस्तेमाल किया है। देखिए अभी जा नहीं रहा है, तो इसको जाने के लिए तो मैं हाथ पोंछ लेता हूँ, गंदा हो चुका हो रहा है। और अगर ये सीधे नहीं जा रहा है तो उसके लिए आपको ये जो एक्सल होता है तो एक्सल को आप डाल सकते हैं। ठीक है, अब अब इसको चोट कर सकते हैं। सो इसको हमने प्रॉपर से फिटिंग कर दिया। अब this is the whole procedure completed. ठीक है, ये रहा सारा प्रोसीजर कैसे मैंने bearing फिटिंग किया। अब इसको हम यहाँ पर लगा देंगे, सब वीडियो आपका ख़त्म हो जाएगा, आपका इशू नहीं आएगा। और हमने जो bearing change किया है, तो जो पॉकेट का bearing था उसका नंबर देख लीजिए फोर थ्री ज़ीरो फोर। जो छोटे वाला मैंने bearing नहीं रिप्लेस किया, इधर वाला, इसका नंबर है six zero six two zero one.